पटना के ग्यान गुवन में बिहार दिवस्ता आयोजन किया गया जिसमें बिहार के सीम नितेश कुमार अपने आवास से विडियो कॉन्फरेंसिंग के माध्यम से जुड़े इस दोरान सभी जिले के डियेम भी मौजूद रहे इससे पहले सीम नितीश और राजिपाल फागो चोहा ने ट्वीट कर प्रदेश वासियों को शुप कामना आए दिया दोनों ने बिहार के निरंतर विकास और सम्रिध्धी की कामना कि बिहार के कई जिलों में बिहार दिवस को लेकर कारिकरम का योजिन किया गया लकिसराय में बिहार दिवस के मौके पर गांधी मेनानस्त खेल भवन के परिसर में ताइक्वांडो और योगा कारिकरम का योजिन किया गया कारेकरम में पायक्वांदो खिलाडियों ने अपनी खला का प्रदर्शिन क्या कारेकरम के अंध में खिलाडियों को डी एम ने मीडल देकर सम्मानित क्या महिसमस्तिपूर के पटेल मेदान में जिलादिकारी शरसान तुष्य भंकर और अस्थाने विधाय के सयुक्तुरुप से दीप प्रजुलित कर कारिकरम की शुरुआत की कारिकरमी कोरोना काल में विश्यस कारे और योगदान देले के लिए कई कर्मियों को समानत गया गया वही नुकर रनाटा के माध्यम से बेटी बचाओ बेटी बढ़ाओ के प्रचार पसार पर भी ध्यान केंद्रत कराया गया जहनाबाद में जलाधिकारी नविन कुमार के नत्युत में अर्वल मोर से कारगिल चौक तर प्रभात फेरी निकाली गई जलाधिकारी ने बताया कि इस प्रभात फेरी का मुख्य मकसब बिहार दिवस का संदेश जन जन तक पहुंचाना है वहीं सहरसा में बिहार दिवस के मौके पह जलाधिकारी कौशर कुमार ने व्रक्षा रोपन कारिक्रम चलाया इस दोरां जन अधिकारी ने बताया कि मुख्य मंत्री नितिश कुमार के ड्रिन प्रोजेक्ट जल जीवन हरियाली के तहत जगह जगह व्रक्ष लगाए गए हैं खाबरों में आगे बढ़ते हैं बिहार में एक बार फिर पोस्टर वार देखने को मिल रहा है दरसल आरजोडी ने पटना के मुख्य चौराहे पर एक पोस्टर लगा आया है जिसमें बिहार गधान सभा के आगे मुख्य मंत्री नितिश कुमार और उप मुख्य मंत्री रेनु देवी आँखो पर काली पट्टी बांगतर बैठे हैं पोस्टर में रिखा है आये धरतराश्टर रुपी बिहार सरकार में आपका स्वागत है इसके लाबा बिहार सरकार की खामियों को भी पोस्टर में जगह दी गई है वहीं आरजडी के पोस्टर पर बिजेपी ने अपनी कड़ी प्रतिक्रिया दर्ज की है विजेपी प्रवक्ता निकलानन ने कहा कि आरजडी ने पोस्टर के जरिये एक दलित महिला और उप मुख्यमंत्री रेड़ देवी का अपमान करने के साथ सूबे के मुख्यमंत्री को भी अपमानित करने का काम किया है निखिलानन ने इस मामले में तिजस्वी आदब को अभिलंब मुख्यमंत्री और डिप्टिव सीम से माफी मामली के उपहा आरजडी के विधान सभा घिराव के मुद्धे पर बोलते हुए उन्हें कहा कि आरजडी बेवज़ा के मुद्धो पूठा कर जनता फो दिख भ्रमित कर रहे है देखिए राजड किस चीज के लिए कल विधान सभा का घिराव करेगी यह समझ में नहीं आता है मुझे लगता है कि राजड के नेताओं कारेकरताओं को राश्टिय जनता दल दफ्तर का घिराव करना चाहिए तेजस्वी यादों को व्यक्तिगत तौर पर मुप मुख्यमंत्री जी से और विहार के मुख्यमंत्री जी से और विहार की जनता से माफी मागना चाहिए राजी के विज्ञान एवं प्रोध्योगी की मंत्री सुमित कुमार सिंग एवं परियावरन एवं जलवायू मंत्री निरज कुमार सिंग जमुई जिले के नागी पंक्षी श्रणयनी का जाइजा लेने पहुंचे यह दोनों मंत्रियों ने परिसर में नौका विहार का आनंद लिया यह सबसे बड़ी बात है कि माननिय मुखमंत्री जी यहां करना रख चुके हैं और उन्हों ने जो कहा हम लोग चाहेंगे कि अक्षर सा हो पालन हो और सी के दिश्टिकों से हम यहां आये हैं कि माननिय मुखमंत्री जी वहां क्या कहते गए क्या क्या वादा किये हैं उन तमाम वादाओं को पूरा करना हमारा ड्यूटी है और हमने भी देखा भी कि प्रकृति के गोद में जिस तरह से होता यह जील है और काफी संदर जीले और काफी बड़े संख्या में यहां बड़स आते हैं अभी भी हम लोग जहां पुरा सा बोर संदर गए तो काफी बड़स निकलके पेंदर जी हो जाएते तो मुझे लगता है कि 135 टाइप के बड़स यहां कटिहार में हुए पोस्टर प्रकृरण पर आरजडी ने एंडिये पर हमला बोला है आरजडी नेता इकबाल एहमेद ने कहा कि सीएम नितिश्कुमार महाभारत के धृत राश्टर बन गया है क्योंकि सुबे में अपरात का बठता ग्राफ उन्हें नहीं दिखाई दे रहा उन्हेंने कहा कि बीजेपी अब उन्हें अपनी शर्टों पर काम करने के लिए मजबूर कर रही है दरसर रईवार को कटिहार के सदर स्काल में आयोजुत एकर सरकारी समारों में मंच पर लगे बैनर में सीयम की तस्वीर नहीं होने के कारण जेडियू ने ताउने नराजगी जाहिर के लिए जो विधान सावा का घिराओं हम लोग करने जा रहे है और बैडर्ड पोश्टर कर यह जो जिस तरह की विहार में जो सरकार चल रही है जिस तरह साब देख सकते हैं कि रोट पर चलना मुश्किल है जो बैकर गैंग की तरह चलते हैं चैन रूट है पिर आपको देखे कि एट्रियम का लूट है वैपारियों के हत्ते आदम इधर लगातार हो रही है शराब के दर आप देख रहे हैं कि जिस तरह से मंतिरी के घर और स्कूल से शराब जो बरादू का हमारे नेतापरति पक्ष ने आपने जो आवास को बुलन की है उस पर भी जो है आप देख सकते हैं पानून का जो है राज में बेरोजगारी समेट अन्य मुद्दो पर सरकार के खिलाफ आरजडी ने 23 मार्श को विधान सभा घिराव करने का फैसला किया है इसके लिए आरजडी प्रदेश कार्याले में तैयारियां चल रही है इसका जैज़ा लिया नेशन न्यूज समवादाता राजीव कमले है कल 23 तारीक को युवा राजड के द्वारा विधान सभा का घिराव किया जाएगा हम राजड कर्याले के बाहर खड़े हैं आज एक पोस्टर ने आज एक तरीके से हंगामा खड़ा करके रखा हुआ है पोस्टर लगा हुआ है राजड कर्याले के बाहर आपको दिखा रहे हैं कि राजड कर्याले के बाहर राजद इवा राजद के द्वारा विधान सावा घेराव 23 मार्ज को पटना में किया जाएगा उसी को लेकर एक पोस्टर जारी किया गया है पोस्टर लगाया गया है नितिस कुमार और उपमुख मंत्री रेनियु देवी का उसमें एक तरीके से आग पे नितिस कुमार के काली पट्टी लगाई गई है वहीं रेनियु देवी के आखों पे काली पट्टी है इस पोस्टर लगाए गया है जिस पर आप देख सकते हैं दोनों को उपर लिखा हुआ आए धित्राष्ट रूपी बिहार सरकार में आपका स्वागत है जिस वहीं आप विधान सभा बिहार विधान सभा दिखाया गया है और ठीक नितिस्कमार के पीछे सत्मे जते आपको दिखाईए रहा है जिस तरीके से बिहार में सराब को लेकर एक तरीके से हांगावा मचा हुआ है इनके बिहार सरकार के मंत्री के ही सराब रखने का आरूप लगा है सराफ मिलने का आरूप लगा है उसको लेकर कई बार तेजस्वी आदों ने सबूत भी दिखाये हैं विधान सभाम में एक तरीके से जंग तरीके से सत्ता पक्ष विपक्ष में बार बार बात विवाद में भी दिखाया गया है कि जिस तरह वो के बारे में कुछ नहीं कह रही है ना उस पर कुछ करवाई कर रही है उसी को दर्साया गया है आप वहीं पोस्टर के आप देख सकते हैं कि दोनों तरफ से उस पर दिखाए गया कि बिहार में एक तरीके से अपराद और चेन लूट की घटनाएं काफी बड़ी है तो आप उपर देख सकते हैं कि जिस तरीके से बड़ी है एटीम लूट भी इसमें दिखायक दसाय गया वेपारियों की हत्या सत्ता संरक्षण प्राप्त सराब केंद्र सराब जिस तरीके से बिहार में मिल रहा है उसको लेकर इस पर लि लिखाय गया है जो एंडिये बीजेपी ने एक तरीके से वादा किया था कि 19 लाख रोजगार देंगे उसी को लेकर एक भी यहां उपर लिखा गया है कि मुझे नौकरी चाहिए और इवा अपने जो भी डिग्री लिया है एक लाइन में कटार में खड़े हैं बहुत धक्क मुखी कर रहे हैं लेकिन उनको रोजगार नहीं मिल रहा है वहीं जब डिग्री लिए बाहर निकलते हैं उनको बिहार में कहीं रोजगार नहीं मिलता है उसको भी दिखाया गया जो क्रिसी कानून है क्रिसी कानून जो जिस तरीके से केंदर सरकार लाई है उसको लेकर दिल अब ये देखना होगा कि आगे इस पे बाते कहती हैं और उनके नेता क्या कहते हैं पटना से अमीर कुमार के साथ मैं राजी कमल बिजेपी नेता यदुनात पांडेय ने वोकारोस्तित परिसदन भवन में फ्रिस्वारता कर हेमंत सरकार पर निशाना साथा उन्होंने आरुप लगाते वे कहा कि 18 महीनों की सरकार में प्रदेश में भरष्टाचार महिला उत्पिडन हत्या और उग्रवादी घटना में बंगाल, असाम, पंडिचोरी, केरल और तमिलाडू जिस तरह से अस्थानी निकाई को चिनाओं में दिस तरह से भारते जनता पाठी को सफलता मिली है आसाम में भारते जनता पाठी के पूर्ण सरकार बनने वाली है और बंगाल में परिवर्तन निश्य निश्य बिहार पुलिस में गबन मामले में फरार चल रहे है डॉक्टर पॉल एन स्कीन क्लिनी के मालिक डॉक्टर विजय पॉल को कूलकता से गिरफतार कर लिए है इस मामले में पांच लोग अभी भी फरार चल रहे हैं फरार लोगों में विजय पॉल के भाई और पत्नी समेत अन्य लोग भी शामिल है आगे दिखाएंगे आपको अपराथ जगह से जूड़ी खबरे लेकिन एक छोटे से ब्रेक के बाद झाल